हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपनी यूट्यूब चैनल पर और Oman d10 league के एक और महामुकाबला मैच में जो खेला जाएगा मजीज टाइटंस वर्सेज मुस्कट थंडर्स के बीच में। अब भाई ये मैच शुरू हो गया है और ये मैच काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि हमें जो इंतजार था वो भाई यहाँ पर फाइनली स्टार्ट हो गया है ओमान डी टेन का। और इस मैच में हम लोग इस सीरीज में अच्छा खासा प्रॉफिट करेंगे और इस मैच में हम लोग लो और प्लस हाई इन्वेस्टमेंट दोनों करके चलेंगे और फिर बेहतर से बेहतरीन टीम बनाकर अच्छा खासा क्लीन स्वीप करके जाएंगे और हंड्रेड परसेंट विनिंग वाली टीम लेकर के जाएंगे, ठीक है ना भाई। क्योंकि ये सीरीज में हम लोग के लिए बहुत बेहतर होने वाला है। कुछ ओल्ड खिलाड़ी और कुछ न्यू खिलाड़ी दोनों ऐड हुए हैं, तो उसी प्रकार से हम लोग यहाँ पर टीम भी बनाएंगे जिससे कि अपना टीम कमाल का बन सके और ख़तरनाक वाली प्रॉफिट लेके चल सके, ठीक है भाई। अब देखो यहाँ पर जो हम लोग टीम बनाएंगे ना आज के मैच में बात करेंगे कौन से खिलाड़ी हम लोग के लिए एज अ पंटर पिक के लिए बेहतर ऑप्शन होगा और हम लोग के लिए बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट करके देने वाला है, ठीक है, ये हम लोग देखेंगे। फिर हम लोग बात करेंगे ना भाई मैच के बारे में, जो हम लोग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन होगा वो कौन सा खिलाड़ी होगा और बेस्ट पिक होने वाला है उसके बारे में चूज़ करेंगे और उनका परफॉर्म कैसा रह सकता है ये सब डिस्कस करेंगे, कॉम्बिनेशन डिस्कस करेंगे और फिर अपना टीम बनाएंगे। चलिए उससे पहले हम लोग देख लेते हैं कुछ यहाँ पर स्टेट्स का जो अपने लिए काफ़ी काम आ सकता है। तो बात करते हैं रिसेंट लास्ट फाइव मैचों का, देखेंगे तो एमएटी जो है पाँच मैच खेल गई है और यहाँ पर देखेंगे चार लॉस है, एक मात्र विन है, ठीक है। दूसरी तरफ बात कर ले एमटी का, तो एमटी ने यहाँ पर पाँच मैच खेल गई है, तीन विन की गई है और दो लॉस है। तो यहाँ पर कुछ खास आपको परफॉर्म देखने को नहीं मिल रहा है। अब बात करते हैं मैच कहाँ खेला जाएगा, तो मैच खेला जाएगा आपको ओमान ग्राउंड पर और ये जो ग्राउंड रहेगा batting friendly good for pacer काम करेगा, बारिश होने की संभावना नहीं है। एवरेज स्कोर आपको यहाँ पर अच्छे खासे देखने को मिल जाएंगे, एवरेज आपको यहाँ पर बनेंगे, रन बनेंगे। अड़तालीस विकेट गिरे हुए हैं जिसमें से पेसर को बत्तीस विकेट मिले हुए हैं। अब इसमें से देखेंगे तीन विकेट आती तीन आपको यहाँ पर हेड टू हेड मैच खेला गया जिसमें से तीनों एमटी जीते गया हुआ। तो भैया आपको एमटी पर फोकस करना पड़ेगा, एमटी काफ़ी अच्छा खासा आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, अच्छा खासा आपके लिए बेनिफिट होने वाला है। अब देखते हैं आज के मैच में हम लोग के लिए ना टॉप खिलाड़ी कौन सब रह सकते हैं और वो खिलाड़ी को फिक्स फिक्स खिलाड़ी के तौर पे कैसे इस्तेमाल करना है वो जरा सा देख ले हम लोग। तो ए रोलफ को और यहाँ पर उबैदुल्ला को और यहाँ पर ए अकील अहमद को, ये तीन खिलाड़ी को ना अपनी टीम में लेके चल सकते हो और आप इसे हंड्रेड परसेंट यूज कर सकते हो एज अ फिक्स खिलाड़ी के तौर पर। ये अपने लिए फिक्स खिलाड़ी के तौर पर काम आने वाला है। और दूसरे टीम में आपको एमटी की तरफ से जी नरसुमैया को देखने को मिल जाएंगे, चोनीरा रतन को और एम अंसारी को देखने को मिल जाएंगे। इस खिलाड़ी को अपनी टीम में लेकर चल सकते हो, ये भी अपने लिए बेहतरीन ऑप्शन है। और ये सभी खिलाड़ी को हम लोग ना आज के मैच में एज अ फिक्स खिलाड़ी के तौर पे इस्तेमाल करेंगे, जो हमने हमारे लिए बेहतर से बेहतर ऑप्शन होगा और भाई उसे लेकर के चलेंगे तो फिर अच्छा खासा टीम बनेगा। तो ये सभी चीज़ पर आपको ध्यान देना पड़ेगा, ये खिलाड़ी हम लोग के लिए बेस्ट से बेस्ट ऑप्शन हो सकता है, ठीक है भाई। अब देखो बात करते हैं ना हम लोग आज के मैच में बैटिंग ऑर्डर किस प्रकार रहने वाला है, तो वो जरा सा देख लेते हैं। तो बैटिंग आपको आपको ए रो पहले नंबर पर, दूसरे नंबर पर यू अकील और तीसरे नंबर पर ए खान देखने को मिल सकते हैं आज के मैच में।
एमटी की तरफ से आपको एच अनवर और यहाँ पर ए एडेरा देखने को मिल जाएंगे और एस अमीर भी देखने को मिल जाएंगे। इनका बैटिंग ऑर्डर कुछ इस प्रकार आज के मैच में हो सकता है और आप इसे अपनी टीम में इसके अकॉर्डिंग भी चूज कर सकते हो या कुछ नए खिलाड़ी आएंगे तो उसके बारे में हम आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है भाई। तो पहले क्या करना है, अगर अभी तक आप लोगों ने भाई टेलीग्राम को अगर ज्वाइन नहीं किया है ना तो देर मत करो, फटाफट से टेलीग्राम पे आ जाओ। टेलीग्राम पर आपको मिलती है विनिंग वाली टीम, ऐसी टीम जो आपके लिए वाकई अच्छा खासा प्रॉफिट करके दे सके और टीम यहाँ पर आपको बेहतर से बेहतरीन मिलती है। अगर आप टेलीग्राम पे ज्वाइन होते हैं ना भाई तो आपको अच्छा खासा विनिंग वाली टीम देखने को मिलेगी, जो ऐसी टीम जो आपके लिए वाकई अच्छा खासा प्रॉफिट करके दे सके और फिर हम लोग यहाँ से तगड़ा प्रॉफिट निकाल के जा सके। अगर आप टेलीग्राम पे आते हैं तो यहाँ पर जेन्युइन टीम मिलती है और भाई यहाँ पर हम आपको ना फ्री में टीम प्रोवाइड करते हैं, ना कि आपसे कोई भी पैसे या फिर कोई भी चार्जेस लिए जाते हैं। यहाँ पर आपको जो भी टीम दी जाती है वो जेन्युइन टीम दी जाती है, जिससे कि आपका टीम कमाल का बन सके और आप अच्छा खासा रैंकिंग फिनिश करके जा सकते हैं यहाँ से। और यहाँ पे कैसे आना है, जो आप वीडियो देख रहे हैं ना इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और लिंक पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो हम लोग बैक टू बैक यहाँ पर जब आइएगा तो साथ में मिलकर बैक टू बैक विन करेंगे और फिर तगड़ी से तगड़ी टीम बना करके जाएंगे, जो अपने लिए बेहद इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है भाई। अब चलो बात करते हैं हम लोग आज के मैच के बारे में। हम लोग के लिए बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन कौन सा खिलाड़ी रह सकता है और किस खिलाड़ी को हम लोग अपनी टीम में as a captain vice captain के पर्पज से लेके चल सकते हैं, जो अपने लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। देखो यहाँ पर हम आपको चार खिलाड़ी देंगे कैप्टन वाइस कैप्टन का कैसे यूज करना है वो देख लो। टीम वन में क्या करना है, ए पथ वाले को और यहाँ पर ए कोनियर को लेकर चलना है। दूसरी टीम में क्या करना है आपको एस भवन को और यहाँ पर ए बेस्ट को, ये दो खिलाड़ी को कैप्टन वाइस कैप्टन करके चलो, ये मोस्टली इंपॉर्टेंट है। अब जो हमने आपको ये चार खिलाड़ी दिया ना भाई आज के मैच के, ये चार खिलाड़ी ना आज के मैच के बेस्ट पिक रहने का कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, तो आप इसे हंड्रेड परसेंट यूज कर सकते हो as a captain vice captain के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है भाई। तो इसे अपनी टीम में जरूर जरूर इस्तेमाल करना। चलो अब बात करते हैं कि हम लोग टीम कैसे बनाएंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन कैसे यूज करना है वो जरा सा देख लेते हैं, जिससे कि अपना टीम बहुत कमाल का बन सके। यहाँ पर देखेंगे तो हमने चार सात का कॉम्बिनेशन बना के चला हुआ है, जिसमें से विकेट कीपर के तौर पे एक विकेट कीपर यूज किया है ए पथवाले को, और बैटर में तीन बैटर यूज किए हैं, ए कोनिरार को और यहाँ पर एच अनवर को और ए ओ डेरा अपनी टीम में होने वाला है। ऑलराउंडर में चार ऑलराउंडर होंगे, ए लचित और यहाँ पर यू उबैद और बेस्त और एस भविन अपनी टीम में होंगे। बॉलर में तीन बॉलर लेके चल रहे हैं, एम अंसारी को और एस जैन को और अफरीदी अपनी टीम में होने वाला है। कैप्टन देखोगे तो फिलहाल हमने यहाँ पर वासिर को वाइस कैप्टन ए बिस्त को बना के रखा हुआ है। हालांकि ये फाइनल टीम नहीं है, ठीक है भाई। फाइनल टीम ना हम आपको टेलीग्राम पे ही प्रोवाइड करेंगे। आपको क्या करना है, आपको आना है टेलीग्राम पर। अगर आप टेलीग्राम पे आते हैं तो वहाँ पर आपको लाइनअप के समय में टीम प्लस जितने भी अपडेट होगी या फिर प्लेयर से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन, मैच से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन, जितनी भी जानकारी होगी सारा कुछ हम आपको टेलीग्राम पर ही शेयर करेंगे। तो फटाफट से टेलीग्राम पर आ जाइए, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।